ये देखिए जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इसका हमें डेरिवेटिव करना है। लिखा है कि इफ इंटीग्रल जीरो से एक्स, ये आपका टी स्क्वायर लिखा है, अपान में आपका लिखा है t square plus one d t, then d y upon d x at x equal to one each. तो देखिए इसका तरीका बहुत इजी है, इस रूल को आप याद कर लीजिए। तो इसे पहले आप लेट बराबर लेट इक्वल टू आप मान लीजिए। तो इसका डेरिवेटिव अगर आप करते हैं d y upon d x, तो यहाँ पर जो आपका जो टी है यहाँ पर आपका करिए यक्स स्क्वायर कर दीजिए, अपान में भी आपका करिए यक्स स्क्वायर कर दीजिए, यहाँ प्लस आपका है। अब जो आपका ये है, जो पावर आपकी यहाँ पे थी <clears throat> लिमिट थी आपकी इंटीग्रल की, उसका आप डेरिवेटिव कर दीजिए। फिर यहाँ पर आप माइनस करिए, माइनस करेंगे जब आपकी जो लो लिमिट आपकी है, ये अपर लिमिट आपने रखा, तो यहाँ पर देखिए यहाँ जहाँ आपका टी है वहाँ आपका यहाँ पर टी स्क्वायर हो जाएगा। अपान में देखिए क्या हो जाएगा आपका, अपान में देखिए जो आपका, आपका जो टी है वहाँ पर आपका टी स्क्वायर हो जाएगा और ये आपका प्लस वन। अब इसका देखिए जीरो का डेरिवेटिव करें तो कुछ नहीं होगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ऑलरेडी पूरा जीरो हो जाएगा आपका, तो सिर्फ आपका इतना ही बचेगा, आंसर हमको निकालना है। तो यहाँ पर लिखिए d y upon d x, ये आपका यक्स स्क्वायर, अपान में देखिए आपका हो जाएगा रूट के अंदर यक्स स्क्वायर प्लस आपका वन, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी वन। तो हमें किस पर निकालना है, यक्स इक्वल टू वन पर। तो यहाँ पर आपका लिखिए d y upon d x, ये हो जाएगा यक्स इक्वल टू वन। अब यहाँ पर वैल्यू जो है रख दीजिए, ये हो जाएगा आपका वन, वन का स्क्वायर करें तो वन रहेगा आपका, ये आपका हो जाएगा रूट में वन का स्क्वायर करें तो आपका वन रहेगा, ये आपका हो गया। तो इसका जो आंसर आपका आ जाएगा वन अपान रूट में आपका टू आ जाएगा, जिसमें जो ऑप्शन आपका फर्स्ट आपका सही है। अब एक क्वेश्चन और लगाते हैं हम इसके। देखिए आपका यह है, ये भी सब आपका यूपीसी में ये भी आया है, यूपीसी में देखिए आपका ये भी आया था यूपीसी में, और ये आपका दो हज़ार सात में ये भी आया था। अब देखिए ये भी आपका आया था क्वेश्चन, काफ़ी अच्छा ये भी आपका आया था यूपीसी में दो हज़ार सात में। देखिए ये आपका ये दिया है, इफ वाई इक्वल टू आपका लिखा है इंटीग्रल एक्स एक्स स्क्वायर, ये आपका रूट के अंदर आपका लिखा है five minus t square into d t, then ये आपका देन लिखा है, then the value of d y upon d x at जो आपका एक्स इक्वल टू रूट में आपका टू लिखा है, इसकी वैल्यू हमें बतानी है।
तो सेम तरीका आप यहाँ पर यूज करिए जो पीछे हम बताए थे सेम तरीका, सेम रूल। तो यहाँ देखिए d y upon d x आपका हो गया। अब जो यहाँ पर देखिए जो लो अपर लिमिट है आपकी है, इसमें पुट कर दीजिए टी की जगह, तो हो जाएगा आपका रूट में क्या हो जाएगा आपका फाइव, ये हो जाएगा आपका यहाँ पर देखिए जब यहाँ पर रखेंगे देखिए यहाँ पर आपका इसका भी आपका क्या हो जाएगा स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर है। अब इसका आप डेरिवेटिव कर दीजिए, जो अपर लिमिट आपकी है इसका आप स्क्वायर कर दीजिए, जो अपर लिमिट आपका स्क्वायर है इसका आप डेरिवेटिव कर दीजिए यक्स के सापेक्ष में। और यहाँ देखिए आपका माइनस होता आपका है। अब देखिए यहाँ पर जो है जो लो लिमिट है इसमें हम रखेंगे आपका ये हो जाएगा आपका फाइव माइनस यहाँ पर आपका हो जाएगा यक्स स्क्वायर, टी की जगह हमने पुट कर दिया। अब इसका हम डेरिवेटिव कर दे देंगे यक्स का। देखिए ये करते हैं तो क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका देखिए ये हो जाएगा आपका टू एक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका फाइव, यहाँ देखिए पावर हो जाएगी आपकी फोर एक्स की, आप माइनस आपका हो जाएगा ये आपका फाइव माइनस एक्स स्क्वायर आपका है, स्क्वायर हो जाएगा, स्क्वायर है एक्स स्क्वायर है, ये इसकी वैल्यू क्या होगी आपकी वन होगी। क्या होगी आपकी एक्स का डेरिवेटिव तो आपका वन आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो है जो हमें क्या करना है, एक्स इक्वल टू आपका टू दिया है तो यहाँ पर आप लिखिए d y upon d y upon d x, यहाँ पर एक्स इक्वल टू आपका जो है रूट में टू दिया है, यहाँ पर रख दीजिए। तो यहाँ पर आप रखें तो क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका टू रूट में आपका टू, और यहाँ पर जो आप करेंगे देखिए जब यहाँ पर देखिए यक्स आपका रूट में है, इसकी पावर अगर फोर करें तो आपका कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका फोर आ जाएगा। रूट में आप करेंगे रूट की पावर अगर आपकी फोर है तो ये आपका फोर आ जाएगा, रूट में टू है इसकी पावर फोर करेंगे तो आपका फोर आ जाएगा। तो यहाँ हो जाएगा आपका फाइव माइनस, देखिए फाइव माइनस आपका फोर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर माइनस आपका है, यहाँ देखिए रूट के अंदर आपका देखिए क्या है आपका, यहाँ एक्स स्क्वायर अगर रूट का आप करते हैं तो क्या हो जाएगा आपका टू आ जाएगा। तो यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा आपका टू हो गया। अब इसे सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर मिल जाएगा। तो देखिए आप करेंगे क्या हो जाएगा आपका टू रूट में टू और इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, क्या आ जाएगी आपकी वन आ जाएगी। इसकी वैल्यू पूरी क्या हो जाएगी आपकी वन आ जाएगी। और यहाँ पर देखिए आप जब इसका फाइव माइनस टू करेंगे तो आपका रूट में आपका थ्री आ जाएगा। बस यही आपका आंसर हो गया। कितना आंसर आपका आया है ये देखिए आपका आंसर आपका आ गया टू रूट में टू माइनस आपका रूट में थ्री। इसमें देखिए जो ऑप्शन आपका फर्स्ट वाला आपका सही है। हमारी डेरिवेटिव की वीडियो बहुत सी अपलोड हो चुकी है ट्रिक की, जाके आप लोग देख सकते हैं। आज की अगर वीडियो अच्छी लगे ज़रूर लाइक करिए। अगर चैनल पर हमारे नए हैं मेरे चैनल से जुड़िए और बेहतरीन ट्रिक लीजिए। पूरी वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।